Om namah shivaya, ओम उमा महेश्वराय नमः। शिव ज्योतिर्लिंग और माँ भगवती शक्तिपीठ दोनों तीर्थस्थल सिर्फ Baidyanath Dham Deoghar झारखंड में एक ही प्रांगण में है, जिसका शिखर पवित्र धागों से जुड़ा हुआ है। Baidyanath Dham Deoghar ही एक ऐसा तीर्थस्थल है इस संसार में जहां शिव ज्योतिर्लिंग और माँ भगवती शक्तिपीठ दोनों एक ही प्रांगण में स्थित हैं। कहा जाता है कि यहाँ माँ सती का हृदय गिरा था, इस कारण माँ भगवती शक्तिपीठ भी शिव ज्योतिर्लिंग के साथ है। सावन महीना में Baidyanath Dham में काफ़ी उत्सव का माहौल रहता है, जब कांवरिया सुल्तानगंज में गंगाजल भरते हैं और पैदल यात्रा कर Baidyanath Dham ज्योतिर्लिंग पर बाबा को जलाभिषेक करते हैं। बाबा Baidyanath Dham में माँ parvati मंदिर का इतिहास है रोचक, गठबंधन की भी है परंपरा। Deoghar बारह ज्योतिर्लिंगों में से द्वादश ज्योतिर्लिंग बाबा बैद्यनाथ मंदिर व इनके प्रांगण की सभी मंदिरों का पौराणिक महत्व है। इनमें सर्वाधिक महत्व बाबा के बाद माँ parvati की पूजा का है, जहां भक्त पूजा करने के लिए घंटों कतार में लगकर माँ parvati की पूजा करते हैं। यहाँ माँ सती का हृदय गिरने के कारण ही बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग के साथ माँ शक्ति विराजमान हैं। इस मंदिर का निर्माण पूर्व सरदार पंडा स्वर्गीय श्री श्री रत्न पाझी ओझा ने 1701 से 1710 के बीच कराया था। इस मंदिर से शिव के साथ शक्ति का महत्व है। माँ parvati मंदिर की लंबाई लगभग पैंसठ फीट व चौड़ाई लगभग पैंतीस फीट है। माँ के दो रूपों के होते हैं दर्शन। माँ parvati मंदिर के शिखर पर पहले तांबे का कलश था, बाद में कलश बदलकर चांदी का लगाया गया। कलश के ऊपर पंचशूल भी लगा है। शिखर के गुंबद के नीचे केसरिया रंग से रंगा हुआ है। इस मंदिर की बनावट अन्य मंदिरों से अलग है। इस मंदिर के बाहरी ओर देखने पर हल्की नक्काशी है। इस मंदिर में प्रवेश करने के लिए मंदिर प्रांगण से सीढ़ियों को पार करके भक्त माँ शक्ति माँ parvati के प्रांगण में पहुंचते हैं। सामने पीतल के दरवाजे को भक्त प्रणाम करते हैं। इसका निर्माण जमींदार पंजियारा स्टेट के जमींदार शालिग्राम सिंह ने अठारह सौ नवासी में पीतल का द्वार लगाकर कराया था। शिव भक्त प्रणाम कर माँ के गर्भगृह में पहुंचते हैं, जहां माँ के दो रूपों के होते हैं दर्शन, जिनमें बाईं ओर माँ त्रिपुर सुंदरी व दाईं ओर माँ जय दुर्गा के रूप के दर्शन होते हैं। यह दोनों देवियां बैद्यनाथ तीर्थ की अधिष्ठात्री देवी जय दुर्गा हैं। तांत्रिक विधि से होती है पूजा।
बाबा की पूजा के बाद माँ parvati मंदिर स्थित माँ त्रिपुर सुंदरी व माँ जय दुर्गा के पूजा का महत्व अधिक है। इन दोनों देवियों के रूपों को चारों ओर स्टील की ग्रिल से घिरा हुआ है। इस कारण माँ शक्ति की पूजा करने के लिए प्रवेश कर भक्त बाईं ओर से पूजा करते हुए दाईं ओर से बाहर निकलते हैं। यहाँ पर भक्तों व पुजारी सभी के लिए प्रवेश व निकास द्वार का एक ही रास्ता है। इस मंदिर में ओझा परिवार मंदिर स्टेट की ओर से पूजा करते हैं। यहाँ पर माँ शक्ति की तांत्रिक विधि से पूजा की जाती है। चार दिन तक पूजा नहीं कर सकते हैं भक्त। भक्त सालों भर माँ शक्ति की पूजा कर सकते हैं। केवल आश्विन मास के नवरात्र के समय भक्त चार दिन तक पूजा नहीं कर सकते हैं। नवरात्र के सप्तमी तिथि से नौमी तिथि तक। इस मंदिर में प्रवेश करते ही तीर्थ पुरोहित के वंशज माँ parvati के प्रांगण में अपने यजमान को संकल्प पूजा कराने के लिए अपने गद्दी पर रहते हैं। इनमें बाईं ओर लालधन गुलाबधन पंडा के वंशज, काली द्वारी पंडा के वंशज, कैलाश पंडा तनपुरिये के वंशज, कैलाश पंडा कंगाल महाराज के वंशज, बड़को छुटको परिवार के वंशज, गणेश कर्मे परिवार के वंशज, भवानी शंकर कर्मे परिवार के वंशज तथा दाईं ओर मुच्छल परिवार के वंशज, कुंजिलवार परिवार के वंशज, शिवराम जयराम परिवार के वंशज अपने यात्रियों के संकल्प पूजा, उपनयन, विवाह, मुंडन, विशेष पूजा आदि अनुष्ठान कराते हैं। यही माँ parvati के प्रांगण में ही पंडा धर्म रक्षिणी सभा द्वारा दैनिक संध्या आरती की जाती है। गठबंधन की परंपरा। परंपरा के अनुसार बाबा बैद्यनाथ मंदिर व माँ parvati के मंदिर के शिखर को पवित्र धागों से बांधकर गठबंधन जोड़ की परंपरा है। यह परंपरा शिव और शक्ति के गठजोड़ या गठबंधन को कहा जाता है। शास्त्रों में भी बाबा बैद्यनाथ मंदिर और माँ parvati के मंदिर के शिखर को धागों से गठबंधन से जोड़ने की परंपरा का वर्णन है। यहाँ आने वाले भक्त बाबा का जलाभिषेक करने के बाद अपनी मनोकामना की पूर्ति व परिवार की खुशहाली के लिए बाबा बैद्यनाथ व माँ parvati मंदिर के बीच पवित्र गठबंधन कराते हैं। यह प्रथा यहाँ की विशेषताओं में से एक है जो किसी अन्य ज्योतिर्लिंग में देखने को नहीं मिलता है। Om namah shivaya, ओम उमा महेश्वराय नमः, har har mahadev, जय महाकाल, Om namah shivaya.